हेलो, गुड मॉनिंग द्या स्टुडेंट्स, वेलकम तु मैंस्टरी चैनल, प्रिसेप्टर रोहित, तो द्या स्टुएंट्स, आज हम एक न्यू कुंसेप्ट पढ़ेंगे, अभी तक हमने मीन, मोड, मीडियन ये सब चीजे पढ़ ली थी, आज हम ग्राफिकल रिप्रेज क्या पढ़ेंगे, तो यह को हम बोलते हैं, तो लिया संच, आज हम बोलेंगे, इसके बारे में भी सब पढ़ेंगे, तो द्यास यहां पर देखो, सबसे पहली लाइन क्या लिख हुई है, पिक्चर स्पीक बैतर दन वर्ड्स के बोलनी यसी, देखो, देखो डिस्टूएं जाओं और आपको दिखाओं ना तो इसका मतलब आपको तो कुछ समझ नहीं आएगा लेकिन अगर मैं पिक्चर मतलब यह लिखा हुआ दिखा रहा भी हूँ और साथ मैं बोल रहा भी हूँ तो उससे क्या होगा आपको और अच्छे से अंडरस्टेंडिंग होगी अगर मतलब बातें करते जाओं बोलते जाओं कि पिक्चर स्पिक बैटर देन वर्ड्स तो अगर यह लिखके यहां पर नहीं दिखाया हो तो यह मतलब एक पिक्टोरियल रिपर्जेंटेशन होती है जो हमें पिक्चर्स के हिसाब से हम दिखा सकते हैं तो जैसे हम बोलें कबुत हैं मतलब उनसे जो दिखाया गया मतलब पिक्चर को अगर रिपर्जेंटेशन किया गया हो तो हम जादा दे तक याद रख सकते हैं तो अडियाशन और ग्राफिकल रिपर्जेंटेशन हमने जब की होगी तो उस डाटा को हम बहुत ही अखानी से अब्जर्ब कर सकते हैं कि यह डाटा इंक्रीज हो रहा है डिक्रीज हो रहा है कहां पे इसकी क्या वैल्यू आ रही है तो अगर हमने पूरा डाटा लिखा होगा हम सारे को पढ़ेंगे तब जाके हमें पर जलेगा लेकिन पिक्टोरियल यह रिपर्जेंटेशन होती है वहां से हम चिर्फ उस कर्व क देखके यह ग्राफ कि में जो भी कर्व होगे जो भी क्याट होगा उसको देखके ही हम पूरा का बुरा आइडिया लगा सकते हैं कि यहां पे कौन सा पॉइंट है यहां पे किसकी वैल्यू कितनी है तो देश वही का हमने लिखा हुए है इन क्लास 9th क्लास 9th में हम क्या रिप्रेजेटेशन आप डाटा थो वार ग्राफ देखो तो बहां पे हमने डाटा को रिप्रेजेंट करना सीखा था किसे वार ग्राफ से हिस्टोग्राम से उसके बाद फ्रिकोंशी पॉलिगन से दा कर्व विच इस ओप्टेंड और रिप्रेजेंटिंग दा कर यहां फिर उसी को हम क्या बोलते है ओजीव बोलते है इसको पढ़ना क्या है डियसेंट्स ओजीव ओजीव ओजी आई वी तो डियसेंट्स ओजीव is of two types देखो ओजीव भी कितने किसम क्यों होगी two types की क्यों क्योंकि डियसेंट्स बहां पे आपने cumulative frequency distribution जो आप कहां बहा और उसी के लिए less than type के लिए ऐक अलग से ऊजीव होगी और more than type के लिए यह यह उजीव भी क्या होगी two types की होंगी एक होगी less than type औचीव और दूसरी होगी more than type औचीव मतलब जिसमें less than type frequency distribution होगी तो उसमें less than type औचीव बनेगा और जिसमे more than or equal to frequency distribution होगी तो वहाँ पर हम क्या करेंगे more than type औचीव बनेगी वहाँ पर तो इस तरह से ओजीव भी हमारे पास two types किया गई the term ओजीव is pronounced as यह लिखा हुआ है देखो इसको O-G-I-V लिखा हुआ है और इसको हम pronounce करते हैं O-J-E-E-V ओजीव तो ओजीव की तरह हम इसको pronounce करते हैं and is derived from the word और यह कहां से word आया हुआ है O-G-E-O-G तो shape consisting of concave arc flowing into a convex arc so forming S-shaped curve with vertical ends देखो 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 इसमें क्या है कि जो यह O-G-E-V का मतलब क्या है यह एक S-shape होती है जो S-shape में होती है मतलब S-shape में है कि यह इस तरह से देखो यह आप बच्चों को पता है concave मालू में है 10th class में आप बच्चों ने अगर science पढ़ी होगी तो एक concave में होता है एक convex में होता है तो इस तरह से दर आप देखिएगा इसको तो यह क्या है इसके लिए concave है और यहां से अगर इसको देखिए यह क्या है convex है तो इसके यह वाला portion concave पहले होता है फिर convex arc में change हो जाता है मतलब s-shaped जो curve होती है उसी को हम क्या बोलेंगे oziv बोलेंगे तो इसका मतलब जो भी हमारे पास oziv आएगी तो इसी shape की आएगी approximately s-shaped ही curve होगी तो इसके इसका मतलब यह कहां से oziv वर्ड ड्रा किया हुआ है oziv से oziv का मतलब होता है हमारे पास s-shaped curve with vertical ends और वहाँ पे क्या होती है vertical ends let us draw oziv for following cumulative frequency distribution और अब हमने माल लिया हम क्या करते है oziv ड्रा करने की try करते है किसके लिए जो नीचे यहाँ पे टेबल दिया हुआ है more than type के लिए भी और less than type के लिए भी तो यहाँ पे देखो less than type है less than type में हमने यह data पीछे भी हमने example में किया था तो वहीं से data उठाया हुआ है तो less than type में हमारे पास अगर less than 10 हो तो 5 आगे cumulative frequency less than 20 तो मतलब 20 से कम बाले कितने होगे 5 बाले भी आजाएंगे और 3 और हो जाएंगे तो 8 होगे फिर 30 से कम बाले 12 होगे 40 से कम मतलब जो सिर्फ 40 से कम यह सारे तो वह कितने हैं 15 आ रही है cumulative frequency इस तरह से less than 50 वाला लिया है 18 आ जाएगा 60 वाला 22 70 से less than 29 80 से less than 38 90 से less than 45 100 से less than 53 तो इस तरह से यह क्या है मतलब ऐसे इतने बच्चे जिन बच्चों ने 100 में से उनका क्या हुआ था टेस्ट हुआ था ऐसी कुछ एजैंपल दी वहाँ पे और मार्क से उप्टेन किये थे 10 11 या 100 से जादा वाले am जीरो जीरो से जादा वाले बच्चे तो वो हैं हमारे पास 53 students, total 53 students है, अब ऐसे बच्चे जिनके marks 10 से जाला है, वो 48 है, ऐसे बच्चे जिनके marks 20 से जाला है, वो 45 है, 30 से जाला वाले, वो 41 है, 40 या 40 से जाला वाले 38 है, उसके पास 50 या 50 से जाला वाले 35 है, 60 या 60 से जाला वाले 31 बच्चे है, ऐसे बच्चे जिनक जिनके marks 80 या 80 से जादा है वो कितने बच्चे हैं वो हमारे पास 15 स्टूडेंट्स है और ऐसे बच्चे जिनके marks 90 या 90 से जादा है तो आठ स्टूडेंट्स है तो इसका मतलब रिच्चों अब आप बच्चों को यह भी पता है कि more than or equal to type होता है तो वहाँ पे हमने कौन सी limits ल लिमर्स ली होती है तो यह आप बच्चों ने याद रखना है more than time में हमने low limits ली होती है और less than type में हमने higher वाली limits ली होती है मतलब upper limits ली होती है I hope आप बच्चों को यह समझ आ गही होगी बात तो यह तो हमने पहले भी बढ़ा था less than type और more than type cumulative frequency distributions तो इन ही distributions के अब हम क्या क आप बच्चों को दिखाएंगे कि हम कैसे ड्रा करेंगे to represent the data in the table graphically यह जो हमें table में data दिया हुआ था less than type more than type तो इस data को जब हमने graphically represent करना होगा तो यह upper limits ली होती है और less than type में upper limits होती है यह upper limits यह low limits जो भी limits होगी उनको हम x-axis पे लिखेंगे किस पे x-axis पे यह जी आप जो हम याद रखना है कि हम जो भी limits होगी upper limit लें चाहे lower limit लें मतलब चाहे less than time में चाहे more than time में जो भी limits हमारे पास होगी वो हम x-axis पे लेंगे उसके बाद यह students and their corresponding cumulative frequencies और उनके correspondence यहाँ पे देख 100 है तो 100 के corresponding frequency क्या रही है 50, 3 रही यह cumulative frequency तो यह जो frequencies होगी वो हम किस तरफ draw करेंगे वो आप y-axis पे लिखेंगे इसका मतलब यह जो values होगी यह हमारे पास less than type में यह वाली values होगी जो 50, 60, 70, 80, 90, 100 तो यह वाली values हम x-axis पे लिखेंगे क्योंकि यह upper limits है और यह जो cumulative frequencies वाली values है इनको हम y-axis पे लिखते हैं choosing the convenient scale और हम अपनी मेर्जी से जो भी हमें scale स पता है ऑगर हमे जब 9th class में आप पड़ते हैं तो वहां पे हम कितना defense लेते हैं पांच-5 का defense लेते हैं 10-10 का defense लेते हैं या दो-2 का defense लेते हैं वह हम ज rollers 중요 से हूंब दोन दरáfic बदोन चाहों होगे तो हम उस तरह का defense ले लेंगे एक expor ये 1 unit 5 दूरूरूर नहीं है, इससे बाद नहीं है, इसके पास घंड़ हो लिएक गरवं फाइक दूरूरूरूरू नहीं हम एक जोनी हो अब हम च्या करेंगे, लो अपर रिम्त जो भी हमास ये एक पास तरह का टेवलों होगा। जिसमें जो वाली limit होगी, वो limit लेंगे, उसके cost बनी हम क्या ले लेंगे, cumulative frequencies ले लेंगे, तो यह सुझे मैं आप बच्चों को यहाँ पर दिखाता हूँ बहले, table में से ही, के table में जो मारे पास points क्या आ रहे हैं, 10, 5, क्योंगी यह 10 आ जाएगा, x-axis पे 5 आ जाएगा, y-axis प frequencies और यह limits हमने लेनी है, x-axis पे, तो point बन जाएगा, 10, 5, 28, 30, 12, 40, 15, 50, 18, 60, 22, 70, 29, 80, 38, 90, 45, और 153, तो यह हमने यहाँ पर लिखा हुआ है, आप बच्चे देख पा रहे होंगे, देखो रेक्टेंस, वह हमने लिखा हुआ है, 10, 5, 28, sorry, 28, 30, 12, 40, 15, 50, 18, 60, 22, 70, 29, 80, 38, 90, 45, और 153, तो यह less than time के लिए यह बाले points आजाएगे, उसके बाद यह सुन कि हमने more than में देखना है, तो more than में भी यह points हमने लिखे हुए है, देखो यह limits है, तो यह 0 के साथ 53 आएगा, 10 के साथ 48 आएगा, 20 के साथ 45 आएगा, 30 के साथ 41 आएगा, 40 के साथ 38 आएगा, 50 के साथ 35 आएगा, 60 के साथ 31 आएगा, 70 के साथ 24 आएगा, 80 के साथ 15 आएगा, 90 के साथ 8 आजाएगे, तो यह points हमारे पास, more than time में आजाएगे, तो यह हमने यहाँ पे points लिखे होगे, देखो तो more than time में हमारे पास points पहुंचे आएगे, 0 के साथ 50 यह बादाया मैंने, उसके बाद 10 क साथ 48, 20 के साथ 45, 30 के साथ 41, 40 के साथ 38, 50 के साथ 35, 60 के साथ 31, 70 के साथ 24 और 30 के साथ 15 और 90 के साथ 8 अब डिशन्स हमने यही वाले points यह less than type के लिए एक हमारी less than type की बनेगी दूसरी more than type की बनेगी और उसमें यह points ले लेंगे तो पहला point less than में क्या है? 10, 5 तो डिशन्स सबसे पाइब आदे आप बच्चों ने क्या करना है? एक x-axis लेनी है तो यह x-axis होगी और दूसरी y-axis तो यह होती है हमारे पास x-axis और यह होती हमारे पास y-axis अब रिश्रम्स है हमने X-axis ले ली ये B-axis ले ली और ये हमारे पास क्यों सा पोइन होता है? और रिजन पोइंट तो अब हमें क्या करना है रिश्रम्स? जो भी हमारे पास less than time में पोईंट्स हैं तो वह वाले पोईंट्स हमने देखने हैं तो ऑम से पहला po好好 क्या था वह हमारे पास था यहां पे देख सकते हैं वह था हमारे पास 10,5 तो दिसमें questo 10,5 points है तो कैसे आएगा यहां पे देख लीजीएगा यहां पे हमने यह distances ले लिते हैं यह equal ले लिते हैं आप बच्चों ने कुन से distance लेने है एक्स एक्स पे जितनी भी लिमर्स है हमारे पास तो लिमर्स क्या थी वो उनमें defense भी equally था 10, 20, 30, 40, 50 था ना equally distance मतलब हर एक में पहला 10 था से दूसरा 20 था तो बीच में खरा कितना आरा 10 कहीं आ रहा है तो इसका मतलब हमारे पास यह वाले पॉइंट्स हमने क्या लेना है बराबर पॉइंट्स लेना है 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 के लिए यह हमारे पास क्या थी limits थी तो यह हमारे पास less than time में यह upper limits होती तो यह ही upper limits थी तो यह हम नहीं यह आपने लिख लिखी हुई है और y axis में आपने क्या लेना है अपनी मजी से जहां तक value हाई और क्या थी हमारे पास higher value वहाँ पे वह हमारे पास higher value थी यहाँ पे 53 मतलब सबसे जाला frequency कितनी है cumulative frequency वह है 53 और सबसे कम कितनी है 5 तो directions आप बच्चों ने इस तरह से यह बाद यह value लेनी है कि 0 से लेके 53 तक आन 45, 40, 45, 50, 55, 60 भी ले सकते हो तो इस तरह से आप जैसे मजी लेना चाहो तो ले सकते हो अब decision यहाँ पे देखे लिए यहाँ पी छोटा distance है हमने उसको 1020 लिया है यहाँ बड़ा distance है उसको भी हमने 1020 लिया है तो decision इसका मतलब आपको यह distance और यह distance आपस में compare करने ही ज़रू यह point और 10.5 तो decision 10 हमारा पास X axis पर यह distance है और 5 हमने Y axis पर देखना है तो decision देखो यह 10 है और 5 कहां पर आएगा 0 और 10 के बीच में तो 5 तो इसका मतलब यहां से आगे और यहां से उपर को यह वाला point कहां पर आएगा यह वाला तो पहला point आ जाएगा 10, 5 ही है, आपने 9th class में बड़ी अच्छे है, तो यह कैसे मैंने आप बच्चों को समझाया है, कि वहाँ पे हम यह कैसे points को draw कर सकते हैं, draw पे, उसके बाद यह से दूसरा point क्या है, दूसरा point है 28, दूसरा point क्या है, 20 और 8, तो यह से 20 इसके सामने तो यह आ जाएगा 8, तो यह हमारे पास आ जाएगा 28, फिर similarly आपने अगला next point है 30, 12, तो आपने यहां से 30 की तरफ से देखना है, तो यह 30 से आ रहा है, और 12 मतलब 10 से थोड़ो सा ऊपर, और वह आ जाएगा यह वाला point, तो इस तरह से यह कितना आ जाएगा, 30, 12, फिर 40 को 15, तो इस तरह से 14 आ जाएगा, 40 यहां तक को जाएगा, और 15 कहां से 10 और 20 के center में, तो यह point कहां पर लाइन कार जाएगा, तो यह वाला point क्या जाएगा, हमारे पास 10 और, sorry 40 और 15, तो इस तरह से यह वाला हमारा आ जाएगा 40, 15, उसके बाद आपको 50, 18 देखना है, तो इसक straight line जालनी है, तो वो कहां पर कार रही है, यहां पर, तो इसके सामने यह वाला point क्या जाएगा, यह point आजाएगा, हमारे पास 50, 18, similarly reactions, आप बच्चों ने यह वाले points भी draw करने हैं, कुन कुन से थे, 50, 18 के बाद है, 60, 22, 70, 29, 80, 38, 90, 45, और 100, 53, तो यह वाले points आप बच्चों आजाएगे, देखो, हमने 60 के लिए कौन सा point आजाएगा, 60 यहाँ पे है, और दूसरे तरफ से कितना आजाएगा, 22, तो YXC पे 22, तो इसके सामने यह वाले line, और इसके सामने यहाँ यहाँ पे 60, तो यह वाला point हमारे पास आजाएगा, 60, 22, फिर आपने 70 से देखना है, 70, 20, 29 है, तो 29 वाले 30 से थोड़ा सा काम, तो 30 से थोड़ा सा काम यह आजाएगा, अब सीधे line ड्रा करनी है, इसके panel, तो यह सीधे line आजाएगी यहाँ पे, यहाँ से उपर को प्रमेडिबूरली ड्रा करनी है line, तो यह हमारे सीधे, यह वाला point हमारे पास आजाएगा, 70, 29, यहाँ से सीधे रेखना है, तो point कुन सा आएगा, यह वाला point आजाएगा, इस तरह सीधे, आप बचले यह point ड्रा करते रहे हैं, उसके बास 90 से देखोगे, तो 90 से भी सीधे, उपर देखना है, और यहाँ से हमारे पास कितना है, 90, 45, तो 50 और 40 के बीच में आएगा, 45, तो यहां से आजाएगा, सीधा, तो यह वाला point आजाएगा, देखो यहां से भी हम सीधा देखे तो 90 पे आएगा, और यहां से यह वाला point हमारा पास सीधे, 45 पे आएगा, इसका अमनल, यह वाला point क्या बन जाएगा, 90, 45, फिर आपने खंडर फिटी ठीच देखना है, तो बच्चों को सिखाया है 9th class में अगर आप बच्चों को अभी भी points ज़रा करना नहीं आते हैं तो आप 9th class के lectures देख सकते हैं वहाँ पे जो 3rd chapter होगा वहाँ पे उसको आप बढ़ोगे अगर तो आप बच्चों को 6 समझ आ जाएगा इस तरह से हमने इस सारे के सारे points ट्रा कर दिये अब हमने इन points को देख पहले तो आपने सिर्फ यह points लगाए होंगे अब points लगा के आपने इनको इस तरह से line को पहले दो लिए, फिर इंको जाएंगिया, फिर इन दो को जाएंग इस थारा से यह क्या कहते जाते हैं, juice करते जाते हैं, अब बच्चों केंकिया क्या करना है Northern chic करना मेंना भा लिमें था है produkt भी समयरी तो आप भी स्पाला ह। लिमर्स वहाँ भोर तैब में तो लोगा किली यह उसके बात अब हमने क्या है होती है इस तरफ भी लेन just किली होता है कि किपनी ज्यादा लेक्त फ्रीक्वनसी गया है लेक्याइस तक लीक्त чत Чध कि लेस सब 3 है 15 25 30 35 40 45 50 55 और 60 तो ऐसे भी आप लेख सकते हो जैसे आप लिए चाहो तो जैसे जो इस तरह से आप बचकों ने यह वागा ले लेना है cumulative frequency के लिए उसके पाद यह आपर पास y-axis है यह हमार पास x-axis है तो अब हमने पॉइंट सबसे पहला पुइन्त हमारा पास क्या है यहां पे आप दें सकते हैं सबसे पहला पॉइन्त है हमारा पास 0, 53 फिर है 10, 48 तो 0, 53 देखिए तो ये सुन एक्स एक्सेज़ पर आपने जीरो देखना है तो यहां पर 0 और तो य-axis पे को तो देखना है? 53, तो y-axis पे 53 ये वाला point आजाएगा, तो यही point हमारा क्या हो जाएगा? 53 और 0-53 आएगा, क्या हैगा? 0-53, मतलब 0-X-axis पे और 53-Y-axis पे तो ये वाला point आजाएगा, इसी point को हमने 53 माना हुआ है, तो इसतरा से ये वाला point आजाएगा, फिर सा कोइंट देखना होता है उसके पार हम लेखना है 30 और 41 तो 30 यहाँछे च inhib 오른app टर 0, 2, 1, 4, 15 तो 20 यहां से उपर आजाएगा और 45 ऩुके सैंटर में होगा यह 40 से 50 के बीजे बाली line होती है यहां से बिजे बाला होगा न 45 तो HS-50 में 7 संदसे 9 सो में भी शना को चलोग, इस तरह से यह बाला पंद क्या बन जाएगा हमार बास, तेлемगा 20,45, फिर 30 और 41 देखना है, 30 यहां से देख लिया, 41 यहां से आजएगा, यह बाला पंद आ जाएगा, और यहां से 35 के लिए यह वाला point आ जाएगा, तो यह वाला point हमारे पास उस तरह से आ जाएगा, कुन सा, 50, 35, उसके बाद यहां से 60 और 31 देखना है, तो यह 60 के सामने उपर देखो, और यहां से 30 से थोड़ा सा उपर, तो यहां से यह line आ जाएगी सीधे, तो यह वाला point हमार और यह वाला point कहा से होता है, मतलब आप बच्चों ने यहां देखना है, कि यह वह जब हम इदे से उपर को देखते हैं, तो यह सीधा perpendicular line होने चाहिए, और यहां से यह वाला point होने चाहिए, पहला लोन चाहिए, यहां फिर इस line के perpendicular होने चाहिए, यह वाला point आ जाएगा, और यहां से 15, तो 10.520 के बीच में तो यह वाला point आजाएगा, यह आगा हमारे पास किपना, 80, 15, अब आप last point देखीजिएगा, वो क्या है, 98, तो 90 यहां से, इसके सामने यह है 90, और 8 हमारे पास 10 से थोड़ा से नीच आएगा, तो यह आगा यहां पे, 98, तो इस तरह से यह यह वाला point भी draw कर दिया, अब हमने यह सारे points आप देख लेने हैं, तो फिर इसी तरह से जैसे हमने पिछे होई, पहले अपनी less than वाली type में, यह join किये, वैसे ही यहां पर जाइन कर दिया यह दो points जाइन करने हैं, फिर यह दो points, फिर यह दो points, फिर यह दो points, फिर यह free hand में आपने क्या करते हैं, इस तरह से, जैन करते हैं, यह join किये, तो हमारे पास यह वही कौन सी गर्व बन गी, अब इसमें data कौन सा लिया था हमने, more than type वाला data लिया था, यह data लिया था ना, यह देख सकते हां, यह लिया था 0, 53, 10, 48, तो यह कौन सा, अब more than types वाले points थे, तो इ देखो, मैं आप बच्चों को तुमारा से यहां पर दिखाता हूं, तो देखो, यह हमें table दिया गया था, तो इसी table में से, यह less than type वाली, less than type वाली करना नहीं होगी, तो 10, 5 बड़ा देना है, 10, 5 point लोकेट करना है, 28, 30, 12, 12, 40, 15, 15, 15, 18, 60, 22, 70, 22, 20, 18, 80, 38, 90, 45, और उसके लोकेट करने है, उनके बाद इन points के द्वारा बनाए, जो इन, इन points से हमारे पास points आया होगे, तो उन points को जैन करके, हमने curve ड्रा कर देनी है, वह हमारे पास क्या हो जाएगी, और अगर मोर्दन टाइब में लेंगे, तो इन दो points के बारे में करेंगे, 0, 53, 100, 10, 48, 20, 45, 30, 41 40, 38, 50, 35, 60, 31, 70, 24, और 80, 15, 98, तो ये वाले points आप ड्रा करते होगे, तो आप बच्चे तब भी ये क्या कर सकते हो, आप more than type अली अचीब भी ड्रा कर सकते हो, तो इसमें कोई भी ज्यादा कोई खास बात नहीं है, लेकर द्यान में आपने ये बात रखनी है, कि जो हमारे प cumulative frequency होगी, वो आपने कहां पर ले नहीं है, वो आपने y-axis पर ले नहीं है, gezeigt कि हमारे बात ये scale, ये ये scale और ये अब देखेंस हमारा नेक्ष काम का है यहां पर देख लिग जेगा बोगाइपस लेस्टन और मोर्था है देखो जो दोनों यूपस हमने पड़ी लेस्टन टाइप यहां फिर मोर्थान टाइप पर सेम डाटा अब देखेंस दो डाटा में आप बच्छों को बताय था कि लिया हमने चाहे मोर्दान टाइप लिया उन दोनों के लिए जो बेसिक डाटा था वो सेम था तो मतलर वहां पर 53 स्टूडेंस ही थे दोनों के सिज में और डिखा ता गोली यह सहें यो यहां से लिएMusic डाटा के लिए हमनेGM फ्रिकोन सेão थी अर यह हमारे पास यह और ऑन चाहे आप less than draw करो, चाहे आप more than draw करो लेकिन ये data जोगी होगा तो वो मारे पास same रहा तो इस तरह से अगर आपके पास कोई भी data दिया गया होगा उसके लिए आप क्या कर सकते हो, less than हो गई भी draw कर सकते हो more than हो गई जीव भी draw कर सकते हो, तो अबphen these यहां से देख सकते हैं, तो डेशन हम यहां से जो median होगा, उसको बहुत ही असाली से find कर सकते हैं, तो यह हमने लिखा हुआ median from ogips, कि यह जो हमारे पास ogips आएंगी, चाहे less than type, चाहे more than type, इन में से हम median find कर सकते हैं, तो डेशन सबसे पहले को हमारा होगा, कि locate करना है end upon two को क्या अगना है, कि जो हमारे पास end क्या होता है, number of observations, जैसे यहां पे अभी जो हमने data बढ़ा तो वहां पे observation कितनी थी, 53 थी और हमने सबसे पहले end upon two को locate करना है, कहां पे, on the y-axis पे, y-axis मतलब यहां पे cumulative frequency होगी, मतलब वह वाली frequency देखनी है, यहां पे end value क्या हो, end upon two हो, तो end upon two क्या है, end हमारे पास total observations है, वो है 53, 53 upon two कितना आ जाएगा, 26.5 को, मतलब हमें 26.5 यहां फिर end upon two को locate करना है, y-axis पे, सबसे पहला स्टा पिए, तो divisions, वह में आप बच्चे को बता जाता हूँ, यहां से यहां पे देखो, 53 upon two था, तो हमने locate करना है, 26.5 को, तो यहां पे देख लिए 26.5 को, चाहे आप यहां पे देखो, यह x-axis, यह है, y-axis और चाहे यहां पे देखो, more than type में, चाहे left than type में, तो आपने कोपन सा देखोना है, 26.5 को ही, तो digit 26.5 के ейगा, यह देखो, यह 30 है, यह 20 है, तो यहां पे 25 आए, center में, वह थोड़ा साथ से उपर क्या जाएगा यह वाला point आजएगा 26.5 तो थोड़ा साथ से उपर आगया अब यह हमें locate कर दिया पहला step यह होगा उसके बाद इस दूसरा step हमारे पास क्या होगा from this point draw a line parallel to the x-axis के x-axis के पहला हमने इस point से क्या करना है एक line draw करनी है cutting the curve वैड़ा point के मतलब वो curve को क्या कर रही हो वहाँ पे कहीं पे cut कर रही हो from this point आजएगा the curve draw a perpendicular to the x-axis के इस point से हमने क्या करना है x-axis पे perpendicular draw कर देना है the point of intersection of this perpendicular with the x-axis determines the median of the data और यही जो point होगा हमारे पास the point of intersection of this perpendicular के यह जो perpendicular हमने draw किया होगा और उसका जो point जो x-axis को कांट रहा होगा तो वही point हमारा क्या होगा median होगा तो मैं एक सिंपल आप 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 बच्चों को सिकर में दिखाऊँ तो हमने यह यह आप लोकेट कर दिया के यह हमारे पास 26.5 है तो हमने यहां से यह x-axis इसके पैल न हमने सीधी एक line ले आनी है उपर आगे आगे तक कहां तक जहां तक यह curve को कार दे यहां पर इसको कार दिया तो अब हमने यहां से सीधी एक line नीचे को ले आनी है क्या करना है नीचे को ले आनी है और यह जो point होगा यही हमारा point क्या होगा median हो जाएगा तो जिसमें इस तरह से सबसे पहला काम के यहां पर end of our two को locate किया मतलब जैसे 26.5 आया था यहां पर 53 सारी total observation 53 भी उनको 2 से divide किया तो 26.5 था इसके parallel हमने यहां से x-axis पहलों हमने इस point से line लानी है कहा तक curve तक लानी है यहां पर curve को इसने काटा वहां से हमने सीधा एक line नीचे perpendicular को ड्रा कर देना x-axis के लिए और जो x-axis पर यहां पर बो काटेगा तो यह वाला point हमारा क्या हो जाएगा median हो जाएगा इस point की जो भी value होगी इस सरा से हमने अपना median find कर लिया तो this is I hope आप बच्चों को समझ आ गई होगी अगर हम more than लोगी लें तो वहां पे भी हमने यह same data के लिए तो यहां पे भी end कितना है 53 है तो 53 आपान टू कितना आ जाएगा 53 आपान टू तो वह आ जाएगा 26.5 तो 26.5 मतलो हमने यहां पे देखना है तो यह होगा 25 तो यह होगा 26.5 तो यह बाला point जो मतलो आजे से ऊपर तो देखो 20 और 30 यह बीच में 25 आएगा तो 25 से थोड़ा सा उपर 26.5 होगा तो यहां से हमने सीधी एक line ड्रा करनी है panel और यह हमने ड्रा कर दी यहां पे इस तरह से अब हमने इस line से क्या करना है नीचे को सीधी एक line यहां पे आप सीधा perpendicularly line ड्रा कर सकते हैं यहां से देख तो आप बच्चों को समझ आ गई होगी कि सबसे पहले हमने यह graph ड्रा करना है फिर हमने to locate करना है y-axis तो यह है y-axis तो y-axis पे जब हमने end upon to locate कर दिया वहां से सीधी एक पहले line डानी है x-axis के पहले और curve तक तो curve से हमने सीधे नीचे कुलाना है तो यहां पे यह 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 line वही हमारे पास क्या हो जाएगा वही हमारे पास median हो जाएगा I hope this one एक method आप बच्चे को median निकालने का समझ आ गया होगा अब this one दूसरा method क्या है दूसरा method है हमारे पास draw both ogips तो यहां फिर हम क्या करें both मतलब दोनों ogips को हम क्या करेंगे draw both ogips on the same axis के वह जो same graph होगा उसी हम एक less than type आ रली और एक more than type मतलब यह है more than type और एक less than type, दोनों ogips को हमेस्म axes फे draw करते है, मतलब एक graph लेना है इस तरह से और उसी graph पे हमने less than type हमने more than type में लेना देनी है और यहां पर यह दून Double ogips एक दूसरे को काटेंगी, तो उस point से 응 लाइन नीचे लानी है x-axis पे और यहाँ पे जो point आएगा इसी को हम क्या बोल देंगे median बोल देंगे तो यह से बोई दिखा था two jips will intersect each other at a point कि यह दो jips जो draw की होंगी वो किसी एक point पे काटेंगी और जिस point पे वो काटेंगी from the point from this point draw जिस point पे वो आपस में intersect करेंगी उस point से हमने एक सीधा perpendicular draw कर देना है तो जब हमने perpendicular draw कर दिया x-axis पे तो जो point x-axis पे आएगा तो उस x-axis वाले point को हम क्या बोल देंगे median बोल देंगे the point add भी the perpendicular cuts x-axis कि यह जो perpendicular हमारा होगा जिस point पे x-axis को कट करेंगा मतलब यहां पे point आएगा तो उस point को हम क्या बोल देंगे median बोल देंगे I hope this friends आप बच्चों को आप दोनों method समझ आगे होंगे एक method में हमने क्या करना है सिरफ less than type या फिर more than type equo drive Rider raise जब equo jeep draw की उसके बाद हमने क्या करना है an upon 2 को locate करना है y-axis uh andrente और वहां से हमने जो cd panel spread लाइंगे x-axis यह उर वहां से हमने perpendicular measure несколькоscharkan pairруз को काटेगा कहीना कहीं पोwenट उस point को hadga हमारा क्या का καत बोलच इस निथर दूसरा method सा दूसरा मेथाल में हमने दोनों jeeps ड्राइब से पक्रफर करना पढ़ती हैं लेस तन दाइथी और मोर्धन टाइथी तो जेह हम दोनों jeeps ड्राइब से क्या करेंगे फिर हम वहां से देखेंगे जिस पॉइंट पे दोनों जीब्स ने काटा हुआ है एक दूसरे को इंटरेक्स किया हुआ है वह उस पॉइंट से हम पर्पैनिकुलर ड्रा करतेंगे सिधे पर्पैनिकुलर काटेगा वह इंटरेक्स करेगा तो वही पॉइंट हमारा क्या हो जाएगा मीडियन हो जाएगा आप बच्चों को यह दूनों मैथर समझ आगे होंगे अब हम एक्सराइज में यही चीज़ें आगे सॉल्ब करेंगे अग्जेम्पल भी हम इनी पर करेंगे अब हमने क्या करना है यह जो मैंने आप बच्चों को यहां पर क्या लिख है अगर अपर लिमर्स यह हो तो कौन सी होती है लेस्टन ओजीव है जो तो यहां पर देखो लेस्टन ओजीव में अब हम क्या करेंगे जो हमें डाटा लिया था पीछे हमें वही वाली ओजीव ड्रा की हुए यहां पर दोपर द्वारा तो जेजर्थ अब हम क्या करेंगे सीदह परपेटीन नीचे को जब देखो यहां से हमने एक लाइन ट्रा कि This अब इस सुरी एक निक कर देख क्या कर सीधे परपेटीन है किट यह ने हैं स्वाइन कॉट्ट यह पर डरा करना है और यह ईस पोइंट में सक्षास yaşतकर को काट देखो यह हमारे यहां पर आपको समय नहीं आ पारा होगा तो यहां पर यहां पर इस पॉइंट पे इन्होंने काट आए कुछे को यहां पर इंट्रसेक्ट हो रही है उसी पॉइंट से हम सीधा एक परपेंडिकूलर ड्रा करेते हैं तो यहां पर इसमें हमड़ा जाएग तो इस तरा से आपस पैसे को समझ आगर होगा किया हो गा है तो तो यहां फिर हम यह वाला मैथर है तो इसमें भी हम क्या करेंगे एन अपान 2 लोकेट कर देंगे y-axis पे कर्व चाहे यह वाली less than type हो चाहे more than type वाली हो चाहे जो भी कर्व होगी लेकिन आपने एन अपान 2 को लोकेट करना है फिर सीधे यहां से एक line ड्रा कर देनी है curve तक तो curves यहां पर यह point को यह line curve को काटेगी तो इस point से सीधा एक perpendicular ड्रा कर देना है और यह point पर यह perpendicular x-axis को यह वाली x-axis इसको जहां पर यह काटेगा तो यह हमारा क्या होगा median हो जाएगा यहां से आप बच्चों को और भी अच्छे से यह concept क्लियर हो जाएगा तो इक्जेम्पल 9 में हमारे पास क्या है अगर 5 लाग या 5 लाग से जादा वाली जिसमें प्रॉफिट है तो वह कितनी शाप्स है वह 30 लाग से जादा वाली जो उसके बार इसके बाद आसी शहाप्स जिनका प्रॉफिट कितना है है 20,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 हमें frequency distribution दी के accumulative frequency distribution दी हुई है more than type table नाया हुआ है तो अब हमने equations करना क्या है इस question में हमें यह दिया हो गया यहां पर मैंने लिखा नहीं है skip हो गया तो equations यहां में हमने करना गया draw both the jips के हमने both के less than type भी और more than type दोनों jips draw करनी है और फिर हमने find the median भी करना है मतलब उनी में से हमने median भी find कर दे रहा है तो equations वो कैसे करेंगे सबसे पहले हम less than type भी ट्राह करेंगे फिर हम more than type भी रख करेंगे फिर हम एक ही graph लेंगे उसपे leax than type भी डालेंगे more than type भी डालेंगे और यहां पर यहure चाट करेंगी उजीव ड्राइब करें तो सबसे पहले हमें 5-30 देना पड़ेगा 10-28 फिर 15-60 कोईट आएगा 15-16 आएगा 20-14-25-10-37-35-3 तो यह वाले points आ जाएंगे इन ही points को हम ड्रा करतेंगे अपने जो graph होगा हमरे पास तो सबसे यहां पर लिखे हुए उसके बाद यह points हम क्या करेंगे then we will join these points तब यह यह points locate कर दिये उसके बाद हमने क्या कर देना है इन points को join कर देना है to get a smooth curve के smooth curve join कर देनी है और वही हमारे पास more than a year बन जाएगी तो decisions अब सबसे पहले हमें क्या काम करना पड़ेगा देखो सबसे पहले हमें काम यह करना पड़ेगा कि हमें इस तरह का एक graph ड्रा करना पड़ेगा तो यहां पर देखो आप बच्चों को पता है कि यह हमारे पास होती है x-axis और यह वाली होती है y-axis y-axis पे हम लेते है cumulative frequency और x-axis पे हम लिख लेते है लिमिट्स अब more than type वाला टेबल था उसमें होती है low limits तो यह आप बच्चों को बता ही है तो low limits यह होंगी profit में तो वह हमने ले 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 लाए लिख ले ले यहां पर अब डिशन लो लिमिट्स क्या थी 5, 10, 15, 20, 20 यह थी तो यह हमने इसी तरह का table ले लेना है 0, 5, 10, 15, 20 25, 30 और 35 वाले point ले लेने है और यह equal distance ले लेने है यह आप ड्रा कर सकते हो उसके बार डिशन साब बच्चों ने क्या करना है cumulative frequency वो कितनी थी maximum वो थी सबसे ज्यादा थी 30 तो आप 0 से लेके 30 तक आप जिस तरह से लेना चाहो difference चाहे 5, 10, 15, 20 का लेना चाहो चाहे आप 2, 4, 6 यह आप 10 का लेना चाहो जैसे भी आप difference लेना चाहो तो ले सकते हो तो मैंने यहाँ पे 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30 इस तरह से लिए है और इसको थोड़ा और बड़ा table बाना चाहते हो तो आप यहाँ पे लिख सकते 0, 2, 4, 6, 8, 10 उसके बाद 12, 30 तक आपको लेना ही लेना है बस 30 तक लेना ही है तो अब हमने यह ले लिया इस साथ से अब हमारा सबसे पहला point था 5, 30 क्या था 5, 30 तो 5 से हमने भी एक्स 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 पे तो 5 आ जाएगा x-axis पे 30 आ जाएगा y-axis पे 30 के कार्समाने यहां पे देखो और यहां से 5 के सामने देखो तो कौन से line आएगी यही line तो यह point कौन सा बन जाएगा आप बच्चों ने यह 9th class में point गिर करना बहुत अच्छे से सीखे हुए है मतलब आपने यहां से देखना है 5 और x-axis वाला देखना है 5 और y-axis वाला देखना है 30 तो यह देखो इन दोनों के सामने कौन से line point आएगा यह point आएगा इधर से 5 के स 30 के सामने तो यह point आजाएगा तो यह लिख लिया उसके बाद इसवर हमाराँ 25 यह है, 26 आजाएगा 27 यह और 28 yadya, 28 के सामने आ जाएगी यह वाला, 10 के सामने यहां से यहां तो वो आजाएगा यह वाला पॉइट, तो यह हमारे पास आजेगा 10 28 फिर हमने 15 और 16 तरह करना है, 20, 24, तो 20 के सामने ये वाला point आ जाएगा, और यहां से 24, 20 और, sorry, 14, 20 और 14 था, तो 20 के सामने यहां पे, और यहां से 14 के सामने, 14 के सामने ये point, और 20 के सामने ये, तो यहां जाएगा 20, 14, अब ये point भी drag कर दिया, उसके बाद ये श्वन सा, आपने कौन सा drag करना होता है, 25, 10, यहां से आपने सीधा 25 के लिए देखना है, और यहां से आपने 10 के सामने देखना है, तो 10 के सामने ये आ रहा है, और 10 25 के सामने ये, तो ये वाला point हमार पास आएगा, 10, 25 और 10, उसके बाद ये point, और 7 यहां से 5 ये थोड़ा उपर आ जाएगा, तो यहां से 5 ये थोड़ा बाकिवाले points हमने यह नहीं draw कर दिए तो यह सारे points के अब हमने लाइन नहीं draw ही होती है तो सबसे पहले हमने यह coins को कुईरण कर देना है यह हमारे पास बच्चों को जयन कर देना है ματα दा मतल् aged हो जाएगा है I hope this friends आप बच्चों को अब समझ आ गया होगा कि हम उजीव कैसे ड्रा करते हैं आपको सिरफ क्या करना है points locate करने हैं और points locate करके उसके बाद क्या करना है आपको इन points को join करना है तो आपको जो curve मिलेगी वही आपकी उजीव बन जाएगी तो I hope this friends आप बच्चों को इस लेक्ट पसंद आया है तो यह संद अगर लेक्ट पसंद आया है तो फटावट से like बन जिरूर क्लिक कर लीजिए और comment section में जिरूर अपनी feedback दाले आप बच्चों को पता है यह lecture मनाने में बहुत ही आपकी स्टूरेंस के साथ भी इन लेक्टिस को जूरूर शेयर करेजिए तो बाई बाई टेक केर एंड स्टे टून